오늘 여러분과 더불어서 함께 살펴보실 우리 하나님의 말씀의 제목은 초로 같은 인생이라는 주제의 말씀을 가지고 하나님께서 우리 인류 인생들을 초로 같은 인생으로 여기시기 때문에 불쌍히 여겨주시고 또 이 땅까지 오셔서 구원의 은혜를 베풀어 주신다는 귀한 가르침의 말씀을 성경 속에서 찾아보는 시간을 가져보도록 하겠습니다.
इस समय आइए हम घास पर की ओस के समान जीवन इस उपदेश शीर्षक के साथ परमेश्वर के वचनों का अध्ययन करें। हमारे जीवन को घास पर की ओस के समान क्षणिक मानकर परमेश्वर ने हम पर दया की। इसी कारण वो हमें बचाने के लिए पृथ्वी पर आए। आइए हम बाइबल के द्वारा इसके बारे में अध्ययन करने का कुछ समय लें। बाइबल वर्णन करती है कि हमारा जीवन अल्पकालिक है, घास पर की ओस के समान बहुत छोटा और क्षणिक है।
오늘 사람의 그 삶에 대한 그 내용을 초로 같은 우리 인생이라고 이렇게 표현을 하신 대목들을 성경 살펴보시면서 왜 우리가 하나님을 믿어야 될까?
इसे देखकर आइए हम एक साथ सोचें, हमें परमेश्वर पर क्यों विश्वास करने की जरूरत है, उनका अंतिम परिणाम क्या है जो परमेश्वर पर विश्वास करते हैं।
또 하나님을 믿는 사람들의 그 인생의 그 끝과 결말은 과연 또 어떠한가? 인생의 끝이라는 그 끝자락 마지막 최후의 순간에 누가 과연 지나온 모든 인생이라는 그 삶을 올바르게 또 살았고 후회 없이 미안 없이 살았는가?
जब हम अपने जीवन के आखिरी क्षण में पहुंचे, तब क्या हम आत्मविश्वास से कह सकते हैं कि हमने धर्मी जीवन जिया है और हमें कोई पछतावा नहीं है?
우리 초로 같은 인생이라고 했는데 우리 하나님께서 우리에게 한 번 죽는 것은 사람에게 정한 것이라고 이렇게 말씀하고 있지 않습니까?
परमेश्वर ने कहा कि हमारा जीवन घास पर की ओस के समान क्षणिक है। परमेश्वर ने यह भी कहा कि मनुष्य एक बार मरने के लिए नियुक्त है, है ना?
예, 우리 히브리서 9장 다 같이 한번 열어보도록 합시다.
आइए हम इब्रानियों अध्याय 9 में वचनों की पुष्टि करें। वचन 27 में लिखा है,
27절의 말씀 함께 보겠습니다. 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이라고 했습니다.
जैसे मनुष्यों के लिए एक बार मरना नियुक्त है, यदि मनुष्य का जीवन मृत्यु से समाप्त होता है, जैसे संसार के लोग कहते हैं एक बार मरने पर सब कुछ खत्म होता है, तो लोगों को इस बात से डरने की जरूरत नहीं कि मृत्यु के बाद क्या आता है।
그럼 이와 같이 사람의 그 죽음으로 모든 것이 끝이 난다면 세상 사람들처럼 뭐 죽으면 모든 것이 끝이다. 이 정도면 그래도 좀 그 후에 대한 두려움이 적을 것인데 성경 말씀은 어떻게 말씀하고 있습니까?
लेकिन बाइबल क्या कहती है, मृत्यु के बाद क्या आता है और उसके बाद उसके शारीरिक देह की मृत्यु के बाद क्या होता है, न्याय का होना नियुक्त है।
그 후에는 육체의 죽음 후에는 무엇이 있다고요? 심판이 있을 것이다 했습니다.
अब तक मैंने किस प्रकार का जीवन जिया है, मैंने किस प्रकार का रवैया रखा था, स्वर्ग में किए पापों का मैंने कितना अधिक पश्चाताप किया,
이제껏 어떻게 살아왔는가? 어떤 모습을 가지고 살아왔는가? 하늘에서 지었던 그 죄를 속죄하면서 살아왔는가? 아니면 이 땅에서 더 많은 죄업을 쌓으면서 살아왔는가?
या क्या मैंने पृथ्वी पर अधिक पापों का ढेर लगाया? इन सभी बातों का मूल्यांकन होगा।
이런 모든 것에 대한 평가가 이제 있게 될 것이다 했습니다. 우리 하나님께서는 우리에게 이 땅의 어떤 생애가 끝이 나면 이 다음 다가오는 그 세계가 있는데 우리 믿음 안에서의 자녀들은 어디로 어떻게 간다고 했습니까?
परमेश्वर ने हमसे कहा कि जब हम पृथ्वी पर अपना जीवन समाप्त करें तब उसके बाद दूसरी दुनिया होगी। और उन्होंने क्या कहा? परमेश्वर की संतान जिनके पास विश्वास है कहाँ जाएगी? उन्होंने कहा, आज ही तू मेरे साथ कहाँ होगा?
오늘 내가 나와 함께 어디에 있을 것이라고요?
परमेश्वर ने हमसे कहा कि वह हम सभी की अगुवाई अपने तैयार किए हुए शानदार स्वर्ग के राज्य में करेंगे, है ना?
하나님께서 예비해 놓으신 아주 영화로운 천국 세계로 우리들을 다 이렇게 인도하신다고 되어 있지 않습니까? 그러니까 우리 믿음 안에서는 이 땅에서의 어떤 삶의 그 역할들을 마치고 하나님 품에 돌아가게 될 때에 하나님께서는 이런 영원한 영광을 예비해 놓고 있습니다.
परमेश्वर ने उनके लिए जो विश्वास में है अनंत महिमा तैयार की है, ताकि जब वे पृथ्वी पर अपना कर्तव्य और भूमिकाएं समाप्त करके परमेश्वर की बाहों में लौटे तब वे आनंद उठा सके।
그러나 하나님을 믿지 않고 이 세상을 떠나는 사람들에게 있어서는 그 순간이 정말 혹할 일이 생깁니다.
हालांकि जब वे लोग जो परमेश्वर पर विश्वास नहीं करते तब रोना और दांत पीसना होगा।
예. 심판을 받으면 그 다음 단계는 혼날 단계가 이제 기다리고 있습니다.
न्याय के बाद जो होता है वह भयानक है, भयानक चीजें उनका इंतजार कर रही है।
여러분, 이래서 정말 참 우리가 하나님을 믿었다는 것이 얼마나 참 귀한 일이고 또 좋은 일이고, 아버지 어머니께서 우리에게 새 언약의 진리를 주시고 하늘에 지었던 모든 죄사함 허락해 주시고 영원한 구원을 주셨다는 것이 얼마나 참 행복한 일인지 모릅니다.
भाइयों और बहनों, इसी कारण यह बहुत अच्छा है कि हम परमेश्वर पर विश्वास करते हैं। हमारे पिता और माता ने हमें नई वाचा का सत्य दिया है, स्वर्ग में किए हुए सभी पापों की क्षमा दी है और हमें अनंत उद्धार प्रदान किया है। हम कितने खुश हैं।
예, 그래서 우리 시온 안에서의 연세가 덮으시고 하신 분들은 뭐 자연히 또 아버지 어머님 예비해 놓으신 그 영광된 천국으로 돌아가셔야 됩니다.
सिय्योन में कुछ वृद्ध सदस्य एक निश्चित समय आने पर पिता और माता के द्वारा तैयार किए गए शानदार स्वर्ग के राज्य में वापस जाते हैं।
돌아가시는 것이 절대 슬픈 일이 아니죠.
मरना बिल्कुल भी दुख की बात नहीं है।
이 땅보다는 더 좋은 곳인데 기쁘지 않습니까?
यह इसलिए क्योंकि वे इस पृथ्वी से बेहतर जगह जा रहे हैं।
예.
क्या यह आनंदित बात नहीं है?
세상 사람들이 보면 저 사람 좀 뭔가 좀 이상하다.
लेकिन संसार के लोग कह सकते हैं वे अजीब है।
왜냐하면 자기들 생각에 어떤 다른 견해를 가지고 있다고 이렇게 얘기할지는 몰라도 실상 영적인 의미로 바라보게 되면 영원한 천국길을 하나님께서 열어주고 계시는 그 순간이기 때문에
लोग वो कह सकते हैं क्योंकि जो हम सोचते हैं वो उनकी सोच से अलग है, लेकिन आत्मिक पहलू से यह वह क्षण है जब परमेश्वर उनके लिए अनंत स्वर्ग के राज्य का मार्ग खोलते हैं।
정말 천국에 가셨다는 것에 대해서 우리가 또 기뻐하고 또 그런 진리를 이 땅에 있을 때 허락받았다는 것에 대해서 감사할 줄 아는 우리가 되어야 되겠습니다.
हमें उनके लिए खुश होना चाहिए क्योंकि वे स्वर्ग में प्रवेश करते हैं, और हमें आभारी होना चाहिए कि हमने पृथ्वी पर रहते समय सत्य को ग्रहण किया।
그 누구나가 다 한 번 죽는 것은 모든 인류 인생들에게 하나님께서 정해놓으신 일이라고 했습니다.
बाइबल कहती है कि मनुष्यों के लिए एक बार मरना और उसके बाद न्याय का होना नियुक्त है।
그러나 그 후에 심판이 있을 때 어떤 사람은 천국으로 갈 수 있는 이와 같은 어떤 판결을 하나님께서 허락하실 것이고 어떤 사람은 영원한 형벌로 들어갈 수밖에 없는 이런 판결을 하나님께서 내리시게 될 것입니다.
मृत्यु के बाद जब मनुष्यों का न्याय होता है तो किसी के लिए परमेश्वर स्वर्ग का फैसला सुनाएंगे, लेकिन दूसरों के लिए परमेश्वर अनंत दंड का फैसला सुनाएंगे।
자, 그러면 우리 성경 누가복음 16장을 통해서
आइए हम लूका अध्याय 16 में धनी मनुष्य और लाजर का दृष्टांत देखें और परमेश्वर की शिक्षा को हमारे हृदयों पर उत्कीर्ण करें।
부자와 그 나사로의 비유 가운데 등장하시는 이 장면을 한번 마음에 새겨보도록 합시다. 누가복음 16장 19절의 말씀 함께 보겠습니다.
लूका अध्याय 16 वचन 19। एक धनवान मनुष्य था जो बैंजनी कपड़े और मलमल पहनता और प्रतिदिन सुख विलास और धूमधाम से रहता था।
한 부자가 있어 고운 베옷을 입고 날마다 호화로이 연락하는데 이 땅에서의 삶을 부자는 아주 옷도 좋은 것 입고 참 돈도 물 쓰듯이 써보고 또 호화로운 생활을 하고 인생으로서 누릴 것 다 누리고 즐길 것 다 즐겨가면서 그렇게 살았는데, 그런데 20절에 보면 그 반대의 삶을 사는 나사로라는 한 사람에 대한 설명을 하고 계십니다.
धनवान मनुष्य ने खुद को उच्च गुणवत्ता के पोशाक पहनाए थे। उसने बिना किसी चिंता के पैसे खर्च किए। वह सुख विलास में रहा। उसने जितना वह चाहता था उतना आनंद उठाया। उस तरह उसने अपना जीवन जिया। लेकिन जब आप वचन 20 देखें तो वहां लाजर था जो पूरी तरह से विपरीत स्थिति में जी रहा था। आइए हम वचन 20 देखें।
20절 말씀 함께 보겠습니다.
लाजर नाम का एक कंगाल घावों से भरा हुआ उसकी देवड़ी पर छोड़ दिया जाता था और वह चाहता था कि धनवान की मेज पर की जूठन से अपना पेट भरे, यहां तक कि कुत्ते भी आकर उसके घावों को चाटते थे।
나사로라 이름한 한 거지가 병들을 앓으며 그 부자의 대문에 누워 부자의 상에서 떨어지는 것으로 배불리려 하며 심지어 개들이 와서 병들을 핥더라.
ऐसा हुआ कि वो कंगाल मर गया और स्वर्गदूतों ने उसे लेकर अब्राहिम के गोद में पहुंचाया और वह धनवान भी मरा और गाड़ा गया और अधोलोक में उसने पीड़ा में पड़े हुए अपनी आंखें उठाई और दूर से इब्राहिम की गोद में लाजर को देखा।
이에 그 거지가 죽어 천사들에게 받들려 아브라함의 품에 들어가고 부자도 죽어 장사되며 저가 음부에서 고통 중에 눈을 들어 멀리 아브라함과 그의 품에 있는 나사로를 보고 불러 가로되 아버지 아브라함이여 나를 긍휼히 여기사 나사로를 보내어 그 손가락 끝에 물을 찍어 내 혀를 서늘하게 하소서.
तब उसने पुकार कर कहा, हे पिता इब्राहिम, मुझ पर दया करके लाजर को भेज दे ताकि वह अपनी उंगली का सिरा पानी में भिगोकर मेरी जीभ को ठंडी करे, क्योंकि मैं इस ज्वाला में तड़प रहा हूं।
내가 이 불꽃 가운데 고민하나이다.
परंतु इब्राहिम ने कहा, हे पुत्र, स्मरण कर कि तू अपने जीवन में अच्छी वस्तुएं ले चुका है और वैसे ही लाजर बुरी वस्तुएं, परंतु अब वह यहां शांति पा रहा है और तू तड़प रहा है।
아브라함이 가로되 얘야 너는 살았을 때 네 좋은 것을 받았고 나사로는 고난을 받았으니 이것을 기억하라. 이제 저는 여기서 위로를 받고 너는 고민을 받느니라.
इन सब बातों को छोड़ हमारे और तुम्हारे बीच एक भारी गड्ढा ठहराया गया है कि जो यहां से उस पार तुम्हारे पास जाना चाहे वे ना जा सके और ना कोई वहां से इस पार हमारे पास आ सके।
이뿐만 아니라 너희와 우리 사이에 큰 구렁이 휘어 있어 여기서 너희에게 건너가고자 하되 할 수 없고 거기서 우리에게 건너올 수도 없게 하였나니라. 가로되 그러면 구하노니 아버지여 나사로를 내 아버지 집에 보내소서.
उसने कहा, तो हे पिता, मैं तुझसे विनती करता हूं कि तू उसे मेरे पिता के घर भेज, क्योंकि मेरे पांच भाई हैं, वह उनके सामने इन बातों की गवाही दे, ऐसा ना हो कि वे भी इस पीड़ा की जगह में आए।
내 형제 다섯이 있으니 저희에게 증거하게 하여 저희로 이 고통받는 곳에 오지 않게 하소서라고 했습니다. 제발 이 괴로운 이 지옥 고통받는 이곳으로는 오지 않도록끔 죽었던 그 나사로를 좀 부활시켜서 제발 자기의 고향으로 가게 해서 그 고향에 다섯 형제가 있는데 그 형제들에게 지옥은 이만큼 고통스러운 곳이니까 제발 하나님 잘 믿고 천국으로 가라고 이렇게 좀 미리 얘기해 주시면 안 되겠습니까?
धनवान मनुष्य ने कहा, मेरे घर में पांच भाई हैं, कृपया लाजर को पुनर्जीवित करके मेरे घर भेजिए और उसे मेरे भाइयों से कहने दीजिए, नरक पीड़ा की जगह है, अवश्य तुम परमेश्वर पर विश्वास करो और स्वर्ग जाओ। कृपया लाजर को उन्हें समझाने देकर उन्हें इस पीड़ा की जगह, इस नरक में ना आने दीजिए।
라는 이런 이제 탄원을 드리고 있습니다.
आइए हम वचन उनतीस देखें।
29절입니다.
इब्राहिम ने उससे कहा, उनके पास तो मूसा और भविष्यवक्ताओं की पुस्तकें हैं, वे उनकी सुने।
아브라함이 가로되 저희에게 모세와 선지자들이 있으니 그들에게 들을지니라. 가로되 그렇지 아니하니이다.
उसने कहा, नहीं हे पिता अब्राहम, पर यदि कोई मरे हुओं में से उनके पास जाए तो वे मन फिराएंगे।
아버지 아브라함이여 만일 죽은 자에게서 저희에게 가는 자가 있으면 회개하리이다. 가로되 모세와 선지자들에게 듣지 아니하면 비록 죽은 자 가운데서 살아나는 자가 있을지라도 구원함을 받지 아니하리라 하였다 하시니라 했습니다.
उसने उससे कहा, जब वे मूसा और भविष्यवक्ताओं की नहीं सुनते तो यदि मरे हुओं में से कोई भी जी उठे तो भी उसकी नहीं मानेंगे।
여러분, 이 땅에서 좀 다소 어떤 그 편리한 생활, 또 이 땅에서 다른 사람보다 조금 더 나은 어떤 식사, 좀 더 평수가 넓은 그런 저택, 이런 데 다 살았다 해서 안 죽습니까?
भाइयों और बहनों, इसके बारे में सोचिए। सिर्फ इसलिए कि कोई इस पृथ्वी पर दूसरों से थोड़ा अधिक आरामदायक जीवन जीता है, महंगा भोजन खाता है और बड़े घर में रहता है, तो क्या इसका मतलब यह है कि वह नहीं मरेगा? नहीं, चाहे वह सुख विलास में रहे या नहीं, वह अंत में मरता है और आखिरी क्षण में परमेश्वर उसका जीवन समाप्त करके उसके जीवन के बारे में एक बयान देंगे।
그런데 산 사람도 죽고 그렇지 못하게 산 사람도 결국은 다 죽게 되어 있습니다. 그러나 어떻게 살았느냐 하는 것에 대한 모든 결과는 우리 하나님께서 마지막 그 순간에 모든 것을 정리를 해 이것을 이제 우리 신앙 안에서는 심판이라고 이렇게 표현하지 않습니까?
हम उसे हमारे विश्वास में न्याय कहते हैं।
그 심판받을 때 여러분과 저는 어디로 가야 되겠습니까?
जब हम न्याय प्राप्त करेंगे तब हमें कहां जाना चाहिए?
천국 판결을 받을 수 있도록 이 땅에서 모든 그 내용들을 준비해 놔야 되겠습니다.
हमें पृथ्वी पर हर चीज में तैयार रहना चाहिए ताकि हम स्वर्ग का फैसला प्राप्त कर सके।
예, 그런 것을 준비하지 못한 사람들은 이 땅에서 하나님을 멀리하고 그저 세상을 세속적인 어떤 삶에 가까이 하면서 살다 보니까 어느덧 주어진 인생의 시간들은 다 흘러가 버립니다.
जो ऐसी चीजों को तैयार नहीं करते हुए परमेश्वर से अलग जीवन जीते हैं, वे सांसारिक चीजों का आनंद उठाते हैं, लेकिन जल्द ही उनका समय बीत जाएगा। वह बिजली के चमकने की तरह तुरंत चला जाएगा।
너무나도 눈 깜짝한 사이에 번개같이 말이죠.
मान लीजिए यहां एक मनुष्य है।
엊그제 청년이었는데 지금은 보니까 머리가 흰머리가 더 성성하고
थोड़े समय पहले वह एक युवा था, लेकिन पहले ही उसके कुछ बाल सफेद हुए हैं।
좀 머리카락 숱은 과거보다 많이 이렇게 좀 부족하고
उसके बाल पहले से पतले हुए हैं। वो पहले की तरह बलवान नहीं है।
체력도 과거보다 많이 떨어지고 피부도 예전에는 팽팽했는데 지금 보니까 좀 그렇지 못하고 세월이 순식간에 그렇게 돌아가 버립니다.
उसकी त्वचा पहले की तरह लचीली नहीं है। समय उस तरह इतनी तेजी से बीत जाता है।
오늘 성경을 보니까 우리 하나님께서도 부자와 나사로의 비유를 통해서 천국과 지옥이 분명히 있는데 이 땅에서의 삶보다는 그 이후에 장차갈 우리 영의 실제의 그 삶을 위해서 더욱더 이 땅에서 준비하는 삶을 살아야 된다는 것을 예수님께서 비유 말씀 가운데서 전해주고 계시는 것입니다.
जैसे हमने आज बाइबल पर नजर डाली तो हमारे परमेश्वर ने हमें धनवान मनुष्य और लाजर के द्वारा स्पष्ट रूप से जानने दिया कि स्वर्ग और नरक है। दृष्टांत के वचनों के द्वारा यीशु ने कहा कि हमें पृथ्वी के जीवन पर ही ध्यान देने के बजाय आत्मिक दुनिया के लिए तैयारी करनी चाहिए, जहां हम जा रहे हैं।
네. 여러분, 여러분도 이제 언젠간 또 먼저 아버지 품에 가실 분도 계시고 나중에 또 가실 분도 계십니다.
किसी दिन आप भी दूसरों से पहले या बाद में पिता की बाहों में उठा लिए जाएंगे।
그럼 먼저 가셔야 되는 어떤 입장이 되신다면 너무 두려워하지 마십시오.
भले ही आप दूसरों से पहले पृथ्वी से चले जाए, लेकिन डरिए मत।
이제 문을 확 열고 보면 거기에는 천국이 이제 들여다 보이지 않을 것입니다.
एक बार आप द्वार खोले तो आप स्वर्ग के राज्य के अंदर देखेंगे।
예, 그래서 하나님께서 이 땅에서의 어떤 짧디 짧은 인생의
पृथ्वी पर हमारे छोटे जीवन पर ध्यान देना महत्वपूर्ण है, लेकिन अधिक महत्वपूर्ण स्वर्ग के राज्य के लिए तैयारी करना है, जो सदा सर्वदा के लिए रहेगा।
마음을 기울이는 것도 중요한 어떤 삶의 한 부분이죠. 천국을 준비하는 이와 같은 삶이 훨씬 더 영원한 것이고 더 중요한 것으로서 우리에게 또 일깨워주고 계십니다.
हमारे परमेश्वर हमें इस बात पर जागृत करते हैं।
예, 그래서 항상 하나님의 말씀을 경외하면서 살라고 말씀하신 우리 전도서 1장의 말씀 한번 보도록 하겠습니다.
इसीलिए यह कहा गया है, परमेश्वर के वचनों का हर समय भय मान। आइए हम सभोपदेशक की पुस्तक देखें। सभोपदेशक अध्याय एक वचन दो।
전도서 1장 2절입니다. 전도자가 가로되 헛되고 헛되며 헛되고 헛되니 모든 것이 헛되도다 하고 했습니다.
उपदेशक का यह वचन है, व्यर्थ ही व्यर्थ, व्यर्थ ही व्यर्थ, सब कुछ व्यर्थ है। आप सोच सकते हैं कि नकारात्मक शब्दों से अधिक उज्जवल, आशापूर्ण और भविष्य उन्मुख शब्दों का दर्ज किया जाना चाहिए, लेकिन यहां क्यों यह नकारात्मक शब्द व्यर्थ इतनी बार कहा गया है?
성경 말씀인데 왜 이렇게 좀 밝고 희망적이고 또 미래지향적인 그런 어떤 내용을 기록하지 아니하시고 헛되다라는 이와 같은 좀 부정적인 말씀을 왜 이렇게 하셨을까요?
भाइयों और बहनों, उस व्यक्ति के जीवन की कल्पना कीजिए जिसने परमेश्वर को नहीं खोजा, ना ही उनसे मिला, ना ही उसके जीवन काल में पापों की क्षमा प्राप्त की।
여러분, 일생 동안 그 삶에 하나님을 찾지 못하고 만나지 못하고 죄 사함을 얻지 못한 인생은 그 모든 삶이 어떤 삶이라고 볼 수 있습니까?
उसका जीवन कैसा होगा? बिना उद्धार के उसका जीवन पूरी तरह व्यर्थ होगा।
구원받지 못한 삶은 헛된 삶이라고 밖에 볼 수 없습니다. 예, 여기서 솔로몬이 바로 이런 점을 이제 지적을 하고 있습니다.
इसी कारण सुलैमान यहां व्यर्थता बताता है।
व्यर्थ ही व्यर्थ, व्यर्थ ही व्यर्थ, सब कुछ व्यर्थ है।
헛되고 헛되며 헛되고 헛되니 모든 것이 헛되도다.
वचन तीन, उस सब परिश्रम से जिसे मनुष्य धरती पर करता है उसको क्या लाभ प्राप्त होता है?
3절입니다. 사람이 해 아래서 수고하는 모든 수고가 자기에게 무엇이 유익하고 한 세대는 가고 한 세대는 오되 땅은 영원히 있도다.
एक पीढ़ी जाती है और दूसरी पीढ़ी आती है, परंतु पृथ्वी सर्वदा बनी रहती है।
해는 떴다가 지며 그 떴던 곳으로 빨리 돌아가고 바람은 남으로 불다가 북으로 돌이키며 이리 돌며 저리 돌아 불던 곳으로 돌아가고 모든 강물은 다 바다로 흐르되 바다를 채우지 못하며 어느 곳으로 흐르든지 그리로 연하여 흐르느니라.
सूर्य उदय होकर अस्त भी होता है और अपने उदय की दिशा को वेग से चला जाता है। वायु दक्षिण की ओर बहती है और उत्तर की ओर घूमती जाती है। वह घूमती और बहती रहती है और अपनी परिधि में लौट आती है। सब नदियां समुद्र में जा मिलती है तो भी समुद्र भर नहीं जाता। जिस स्थान से नदियां निकलती है उधर ही को वे फिर जाती है। सब बातें परिश्रम से भरी है, मनुष्य इसका वर्णन नहीं कर सकता।
만물의 피곤함을 사람이 말로 다 알 수 없나니 눈은 보아도 족함이 없고 귀는 들어도 차지 아니하도다.
ना तो आंखें देखने से तृप्त होती है और ना कान सुनने से भरते हैं।
이미 있던 것이 후에 다시 있겠고 이미 한 일을 후에 다시 할지라.
जो कुछ हुआ था वही फिर होगा और जो कुछ बन चुका है वही फिर बनाया जाएगा, और सूर्य के नीचे कोई बात नई नहीं है।
해 아래 새 것이 없나니 무엇을 가리켜 이르기를 보라 이것이 새 것이라 할 것이 있으리.
क्या ऐसी कोई बात है जिसके विषय में लोग कह सके कि देख यह नहीं है?
우리 오래전 세대에도 이미 있었나니라.
यह तो प्राचीन युगों से वर्तमान थी। प्राचीन बातों का कुछ स्मरण नहीं रहा और होने वाली बातों का भी स्मरण उनके बाद होने वालों को ना रहेगा।
이전 세대를 기억함이 없으니 장래 세대도 그 후 세대가 기억함이 없으리라.
मैं उपदेशक यरूशलेम में इज़राइल का राजा था।
나 전도자는 예루살렘에서 이스라엘 왕이 되어 마음을 다하며 지혜를 써서 하늘 아래서 행하는 모든 일을 궁구하며 살핀즉 이는 괴로운 것이니 하나님이 인생에게 주사 수고하게 하신 것들이라.
मैंने अपना मन लगाया कि जो कुछ सूर्य के नीचे किया जाता है उसका भेद बुद्धि से सोच सोच कर मालूम करूं। मैं उपदेशक यरूशलेम में इज़राइल का राजा था। यह बड़े दुख का काम है जो परमेश्वर ने मनुष्यों के लिए ठहराया है कि वे उसमें लगे।
내가 해 아래서 행하는 모든 일을 본즉 다 헛되어 바람을 잡으려는 것이로다.
मैंने उन सब कामों को देखा जो सूर्य के नीचे किए जाते हैं। देखो, वे सब व्यर्थ और मानो वायु को पकड़ना है।
구부러진 것을 곧게 할 수 없고 이지러진 것을 셀 수 없도다.
जो टेढ़ा है वह सीधा नहीं हो सकता और जो है ही नहीं वह गिना नहीं जा सकता।
내가 마음 가운데 말하여 이르기를 내가 큰 지혜를 많이 얻었으므로 나보다 먼저 예루살렘에 있던 자들보다 낫다 하였나니 곧 내 마음이 지혜와 지식을 많이 만나 보았음이라.
मैंने मन में कहा, देख, जितने यरूशलेम में मुझसे पहले थे उन सबों में से मैंने बहुत अधिक बुद्धि प्राप्त की है और मुझको बहुत बुद्धि और ज्ञान मिल गया है।
내가 다시 지혜를 알고자 하여 미친 것과 미련한 것을 알고자 하여 마음을 썼으나 이것도 바람을 잡으려는 것인 줄 깨달았도다.
मैंने अपना मन लगाया कि बुद्धि का भेद लूं और बावलेपन और मूर्खता को भी जान लूं। मुझे जान पड़ा कि यह भी वायु को पकड़ना है, क्योंकि बहुत बुद्धि के साथ बहुत खेद भी होता है और जो अपना ज्ञान बढ़ाता है वो अपना दुख भी बढ़ाता है।
지혜가 많으면 번뇌도 많으니 지식을 더하는 자는 근심을 더하느니라 하였습니다. 자, 여기에 지금 이제 1장 1절부터 12장까지 보면 전부 우리 인생사에 대한 것을 전부 다 논하고 있습니다.
जब हम अध्याय एक के वचन एक से अध्याय बारह तक पढ़े
인생에 대한 모든 문제를 전도서 1장부터 12장까지 다 논하고 있는데 그 논하는 것의 결론이 뭐냐 하면 바람을 잡으려는 것 같은 일들이 있고 결국은 허망하고 헛된 것에 욕심을 내고 서로 다투고 싸우고 남을 해롭게 하고
तो यह मानव जीवन के मामलों के बारे में बताता है। अंत की बात यह है कि जीवन वायु को पकड़ने की तरह है। लोग चीजों का लालच करके जो व्यर्थ है एक दूसरे से लड़ते और चोट पहुंचाते हैं, वह सब वायु को पकड़ने की तरह व्यर्थ है।
이렇게까지 하면서 얻었던 모든 것들이 알고 보니까 전부 바람을 잡으려는 이와 같은 허망한 것밖에 없더라고 했습니다.
इसलिए पहली लाइन से ही यह कहा गया है, व्यर्थ ही व्यर्थ, व्यर्थ ही व्यर्थ, सब कुछ व्यर्थ है।
그래서 첫 마디가 헛되고 헛되며 헛되고 헛되니 모든 것이 헛되더라는 이와 같은 말씀을 주셨습니다.
तब पृथ्वी पर यदि हम ऐसा जीवन जीते हुए जो स्वर्ग की ओर नहीं ले जाता, परमेश्वर को ना खोजे
그럼 이 땅에 우리가 살면서 하나님을 찾지 못하고 하나님께로부터 부여되는 죄 사함과 구원을 얻지 못하고 천국 갈 수 없는 삶을 살게 된다면 이것이야말로 정말 바람을 잡는 이와 같은 인생의 삶이라고밖에 볼 수가 없습니다.
और पापों की क्षमा और परमेश्वर के द्वारा प्रदान किया गया उद्धार प्राप्त ना करे, तो यह वायु को पकड़ने जैसा है।
हुंडई के पूर्व अध्यक्ष के बारे में जिसने महान धन संचित किया, उनका नाम क्या था?
많은 돈을 끌어놓은 현대그룹의 그 회장님 이름이 뭡니까? 네?
जिन्होंने कहा, क्या आपने कोशिश की?
말씀하시는 분 이름이 뭐죠?
उनका नाम क्या था?
돈 다 가져갔습니까?
क्या वह अपने साथ सारा पैसा ले गए? जब वह अगली दुनिया में गए, तब क्या वह अपने साथ पैसा, सम्मान, दौलत ले गए?
저 세상 갈 때 돈 다 가져가고 그 부귀와 영화 다 들고 갔습니까? 그 개인으로 볼 때는 정말 참 허망하게 산 겁니다.
जब हम उस व्यक्ति को देखें, उन्होंने एक व्यर्थ जीवन जिया। उनके पूरे जीवन में वह यहां और वहां दौड़ते हुए रात को नहीं सोए और पैसे बनाने के लिए और निर्माण परियोजनाएं जीतने को कड़ी मेहनत से कोशिश करने के बाद वह बस चल बसे।
일생 동안을 그렇게 돈 벌기 위해서 밤잠 안 자고 그렇게 여기저기 뛰어다니면서 공사 수주하기 위해서 애쓰고 수고하다가 일생을 그렇게 하다가 그냥 떠나셨어요.
दूसरे लोग कह सकते हैं, वाह, वो कोरिया में अरबपतियों में से एक थे, तो उनका जीवन अद्भुत रहा होगा।
남들이 보면 아 우리 대한민국에 굉장한 대단한 갑부니까 재벌이니까 굉장할 것이다.
यह लोगों के दृष्टिकोण में उस तरह दिखता होगा, लेकिन उनके जीवन काल के दौरान उनके पास किसी चीज के लिए समय नहीं था।
남들 눈에는 그렇게 보일지 몰라도 본인의 삶은 그렇게 여유 없는 삶을 살았고 그러다 보니까 가족들에게도 제대로 한번 잘해본 적도 없고 후회가 많았던 거죠.
उन्होंने अपने परिवार के साथ कभी समय नहीं बिताया और पछतावे की बहुत सी बातें छोड़ी। ली ब्युंग चल के साथ भी ऐसा ही था, जो सैमसंग कॉरपोरेशन के संस्थापक थे।
삼성그룹의 이병철 회장님도 마찬가지였습니다.
जब लोगों के आखिरी क्षण की बात आती है जिनके बारे में मैंने वर्णन किया, सिर्फ वे ही नहीं थे जिन्हें उस तरह लगा।
이 세상을 살아가는 모든 사람들의 마지막 순간은 그분들뿐만 아니라 현대사를 보면 그런 분들이 주위에 있었기 때문에 우리가 주로 이제 그 대화의 소재로 많이 이렇게 올리게 됩니다만
हम बस उनके बारे में इसलिए बात करते हैं क्योंकि वे समकालीन इतिहास में हमारे आसपास थे। लेकिन सिकंदर महान ने भी अपने साथियों से अपनी मृत्यु के बाद ताबूत में से अपने हाथों को बाहर निकालने की अपनी आखिरी इच्छा छोड़ी।
과거의 그 알렉산더 대왕도 역시 유언을 남기기를 자기가 죽을 때 자기 손을 관 밖에다 내놓게 해달라고 했습니다. 그 의미가 뭐냐 하면 전 세계를 정복한 정복자이지만 갈 때는 아무것도 못 가지고 간다 하고 관 밖으로 빈손을 좀 밖으로 나오게끔 그렇게 해달라고 했습니다.
ऐसा करके उसका मतलब था, भले ही मैंने सारी दुनिया को पराजित किया, लेकिन जब मेरे जाने का समय आ गया है तब मैं अपने साथ कुछ नहीं ले जा सकता। इसलिए उसने ताबूत के बाहर अपने खाली हाथों को बाहर निकालने के लिए कहा। जब वह इस पृथ्वी पर पैदा हुआ तब उसने कुछ थामने की कोशिश की, मगर उसने जाना कि सब कुछ व्यर्थ है।
움켜잡기 위해서 이 땅에 왔지만 보니까 모든 것이 다 헛되고 헛되더라는 것입니다.
लेकिन परमेश्वर ने हमें जानने दिया कि एक चीज है जो व्यर्थ नहीं है।
헛되지 않는 것이 딱 한 가지 있다고 하나님께서 알려주셨으니까 오늘 그 답을 한번 알아보시고 정말 우리 삶 속에도 우리의 어떤 생활 속에서 하나님을 만나러 가까이 이렇게 가신 분들의 내용을 바라보게 된다면 정말 참 이 믿음 안에서 하나님 품에 안기신 분들은 정말 행복합니다.
इसलिए आज आइए हम जवाब खोजें। उन्हें देखकर जो परमेश्वर से मिलने गए, हम जो इस विश्वास में परमेश्वर की बाहों में है, सच में खुश है। जो परमेश्वर की बाहों में है वे सच में खुश लोग हैं।
자고 이래도 하나님 품에 안기신 분들은 정말 행복하고 또 행복한 분들입니다. 예. 그러나 헛되고 헛되다라고 하는 이분들은 이 땅에서 하나님을 알기 위해 가지고 노력하는 그런 어떤 시간보다도 자신의 어떤 세속적인 욕망을 쫓고 세속적인 어떤 그런 삶을 도모하다가 끝내 끝에 가서는 전부 헛되고 헛되다.
हालांकि जो परमेश्वर को जानने का प्रयास करने के बजाय इस पृथ्वी पर उनकी सांसारिक अभिलाषाओं का पीछा करते हैं और उनके सांसारिक जीवन में लगे रहते हैं, अंत में वे कहेंगे यह व्यर्थ ही व्यर्थ है।
알렉산더 대왕만 그런 얘기한 게 아니죠.
सिकंदर महान ही अकेला व्यक्ति नहीं था जिसने वह कहा। नेपोलियन ने भी मरने से पहले वही शब्द कहे।
나폴레옹도 죽기 직전에 그런 소리 했다고 합니다.
यीशु विफल होते दिखा, लेकिन सफल हुआ।
예수는 실패한 것 같았는데 성공했고 자신은 그 전 유럽 일대를 다 장악하는 그런 대제국의 그 황제였는데 보니까 그 헬레나 섬에 유배를 와서 이제 죽게 되었으니까 예수는 실패한 것 같았는데 성공했고 나는 성공한 것 같았는데 결국 결론에 와서 보니까 실패한 그런 어떤 인생을 살았더라는 것입니다.
वह एक महान साम्राज्य का सम्राट था जो पूरे यूरोप पर शासन करता था, लेकिन सेंट हेलेना द्वीप पर निर्वासित करने के बाद वह मर गया। इसलिए उसने कहा, यीशु विफल होते दिखा लेकिन सफल हुआ, और मैं सफल होते दिखा लेकिन आखिरकार मैंने नाकामी का जीवन जिया। सभी लोगों, बाइबल में कोई झूठ नहीं है।
여러분, 성경의 모든 말씀은 거짓이 없습니다.
जिन्होंने परमेश्वर को नहीं खोजा उन्होंने व्यर्थ जीवन जिया है।
하나님을 찾지 못하고 만나지 못한 인생은 전부 헛된 어떤 삶을 도모한 인생이에요.
बाइबल कहती है कि इस तरह से समय बिताना पूरी तरह व्यर्थ है।
그 모든 시간은 다 헛된 시간이고 바람 잡는 시간이라고 했습니다.
यह वायु को पकड़ने के लिए समय गंवाना है।
바람을 잡을 수 없는 것처럼
हम वायु को नहीं पकड़ सकते। जब लोग वायु को पकड़ने की कोशिश करने के लिए उसके पीछे दौड़ते हैं, तब शबाब जल्दी ही पुराने और कमजोर शरीर में बदलता है और पुराना और कमजोर शरीर ऐसी देह में बदलता है जो इस दुनिया से गुजर जाएगी।
잡을 수 없는 그 바람을 향해서 잡기 위해서 노력하고 애쓰고 달려가다가 툭 젊음이 어느덧 노쇠한 어떤 몸으로 바뀌고 노쇠한 몸이 이 세상을 떠나게 되는 몸으로 바뀌어버리는 이런 순간은 한순간입니다.
यह सभी तत्क्षण में होता है। लेकिन सिय्योन की संतानों के लिए, क्योंकि हमने परमेश्वर को खोजा है और परमेश्वर से मिले हैं, तो निश्चित ही हम वह नहीं जो व्यर्थ जीवन जीते हैं।
그러나 우리 시온의 자녀들은 하나님을 찾았고 하나님을 만났기 때문에 절대 헛된 삶을 사신 분들이 아닙니다. 예, 우리 전도서 12장 한번 열어봅시다.
आइए हम सभोपदेशक अध्याय 12 पर जाए।
12장 11절의 말씀을 보도록 합시다.
सभोपदेशक 12 वचन 11। बुद्धिमानों के वचन अंकुश के समान होते हैं और सभाओं के प्रधानों के वचन गाड़ी हुई कीलों के समान है, क्योंकि एक ही चरवाहे की ओर से मिलते हैं।
지혜자의 말씀은 찌르는 채찍 같고 회중의 스승의 말씀은 잘 박힌 못 같으니 다 한 목자의 주신 바니라. 내 아들아 또 경계를 받으라.
हे मेरे पुत्र, इन्हीं से चौकसी सीख।
여러 책을 짓는 것은 끝이 없고 많이 공부하는 것은 몸을 피곤케 하느니라.
बहुत पुस्तकों की रचना का अंत नहीं होता और बहुत पढ़ना देह को थका देता है।
일의 결국을 다 들었으니 하나님을 어떻게 하라고요?
सब कुछ सुना गया। अंत की बात यह है कि क्या कर, परमेश्वर का भय मान और उनकी आज्ञाओं के बारे में क्या, उनकी आज्ञाओं का पालन कर, क्योंकि मनुष्य का संपूर्ण कर्तव्य यही है।
경외하고 그 명령을 어떻게 하라고요? 지킬지어다. 이것이 우리가 인생으로 태어난 사람으로 태어난 뭐라고 했습니까? 본분이라고 했습니다. 예. 가장 동서양 복음을 막론하고 최고의 지혜자인 솔로몬이 자신이 모든 것을 다 겪어보고 마지막 내린 결론, 일의 결국을 다 들었으니 하나님을 경외하고 그 명령을 지키라.
सुलेमान, जो पूर्व और पश्चिम में सभी लोगों में सबसे बुद्धिमान व्यक्ति था, सभी चीजों का अनुभव करने के बाद इस निष्कर्ष पर आया। सब कुछ सुना गया। अंत की बात यह है कि परमेश्वर का भय मान और उसकी आज्ञाओं का पालन कर, क्योंकि मनुष्य का संपूर्ण कर्तव्य यही है, क्योंकि परमेश्वर सब कामों और सब गुप्त बातों का, चाहे वे भली हो या बुरी, न्याय करेगा।
이것이 사람의 본분입니다. 하나님은 모든 행위와 모든 은밀한 일을 선악간에 심판하시리라고 했습니다. 예.
हमारे विश्वास के परिवारों में परिवार का सदस्य हो सकता है जो परमेश्वर से मिलने के लिए जल्दी जाता है।
우리도 또 우리 믿음의 가정에서도 하나님을 먼저 뵈기 위해서 먼저 가시는 가정들도 있을 수 있습니다. 이 세상 지구에서 이제 해방되어서 하나님 품으로 간다는 것 굉장히 참 반겨야 될 일입니다.
शरण नगर इस पृथ्वी से रिहा होने के बाद परमेश्वर की बाहों में जाना, यह आनंद करने की बात है।
그러나 세상 사람들은 부활의 소망도 없고 죄 사함의 어떤 약속도 없고 영생의 약속도 없고 구원의 약속도 없고 천국의 약속도 없으니까 다음 가는 그 세상에 슬프다는 겁니다.
लेकिन संसार के लोगों के पास पुनरुत्थान की आशा नहीं है। पापों की क्षमा की प्रतिज्ञा, अनंत जीवन की प्रतिज्ञा, उद्धार की प्रतिज्ञा और स्वर्ग के राज्य की प्रतिज्ञा नहीं है। इसलिए अगली दुनिया जहां वे जा रहे हैं दुख से भरी है, लेकिन उस दुनिया के बारे में क्या जहां हम जा रहे हैं?
그러나 우리가 가는 다음 세상은 어떻습니까?
वह महिमामय और शानदार है।
영화롭고 찬란하고 사망도 없애주시고 아픔도 고통도 슬픔도 다 없애주시는
वहां ना मृत्यु, ना शोक, ना पीड़ा और ना दुख है।
परमेश्वर ने प्रतिज्ञा की है कि वह ऐसी शानदार और आनंदमय दुनिया में हमारी अगुवाई करेंगे जहां अनंत जीवन और खुशी दिन प्रतिदिन उमड़ती है।
하나님께서 참으로 나날이 생명이 넘치고 영생이 넘치고 또 기쁨이 넘치는 영광되고 황홀한 세계로 우리를 다 이끌어 주신다고 했습니다. 아직도 우리 주위에는 하나님을 모르고 사는 가족들이 있고 또 하나님에 대한 믿음을 갖고 있지 않는 이웃이 있고 또 친구가 있고 지인들이 있습니다.
अब भी हमारे आसपास हमारे परिवार के सदस्य हैं जो परमेश्वर को नहीं जानते और पड़ोसी, दोस्त और जान पहचान वाले हैं जिन्हें परमेश्वर पर विश्वास नहीं है। यदि हम न्याय के दिन उनसे मिले तो वे यह कहते हुए हम पर दोष लगाएंगे कि हमने उन्हें प्रचार नहीं किया।
우리가 만약 심판대에서 그들을 만나게 된다고 한다면 그들은 전도하지 않은 것에 대해서 굉장히 원망할 것입니다. 왜 이런 좋은 세계가 있다는 것을 너만 알았느냐?
आपने क्यों सुंदर दुनिया की बात अपने तक ही रखी? आपने क्यों मुझे नहीं बताया?
왜 우리에게는 알려주지 않았느냐?
सभी लोगों, हमारा जीवन बहुत छोटा है।
여러분, 이제 우리 인생은 너무나도 참 짧고 짧은 인생입니다. 그래서 풀 끝에 매달린 이슬방울과 같다고 해서 초로 인생이라고 하죠.
यह ओस की बूंद की तरह है जो घास की नोक पर रुकी हुई है। इसलिए इस जीवन का वर्णन घास पर की ओस के जीवन के रूप में किया गया है।
해가 나면 금방 그 이슬방울은 소멸되고 사라지고 짧습니다.
जब सूर्य उदय होता है वह ओस की बूंद जल्दी ही गायब हो जाती है।
그것이 어떤 형기를 형성하고 존재의 그 형태를 갖게 되는 그 시간은 너무나도 짧은 시간입니다.
समय जब वह अपने अस्तित्व का किसी प्रकार का रूप और आकार बनाए रखता है, बेहद छोटा है।
해만 나버리면 다 사라지니까.
वह सब सूर्य उदय होते ही गायब होता है।
예, 그만큼 우리 인생도 짧기 때문에 초로 인생이라고 이렇게 표현을 하는데요.
चूंकि हमारा जीवन इतना छोटा है तो हमारे जीवन का अक्सर वर्णन घास पर की ओस के जीवन के रूप में किया जाता है।
정말 참 영원한 천국도 가깝고 우리의 어떤 그 삶도 가깝다는 것을 다시 한번 생각하면서 이 땅에 살아가는 모든 그 시간, 하루하루를 또 한 시간 한 시간을 하나님과 더불어서 항상 관계 있는 하나님과의 어떤 그 관계를 은혜롭게 아름답게 구축해가면서 살아갈 수 있는 우리가 됐으면 좋겠습니다.
फिर एक बार स्मरण करते हुए कि हम अनंत स्वर्ग के राज्य के कितने करीब हैं और हमारा जीवन कितना छोटा है, आइए हम परमेश्वर के साथ अनुग्रहपूर्ण और सुंदर संबंध बनाते हुए इस पृथ्वी पर हर दिन और हर समय का उपयोग करें।
자, 그럼 제가 날짜 계산을 한번 해봤습니다.
तो मैंने दिनों की संख्या को गिना है।
사람이 태어나서 보통 20살까지는 그저 부모 슬하에서 그냥 삽니다.
आमतौर पर लोग लगभग 20 वर्ष तक अपने माता-पिता की छत के नीचे रहते हैं, जहां वे अपने माता-पिता के द्वारा प्रदान किया भोजन खाते हैं और कपड़े पहनते हैं
부모님이 먹여주신 양식 또 입혀주시는 옷 또 입고 또 보내주신 학교 다니고
और स्कूल जाते हैं। उन दिनों में हम पूरी तरह से सक्षम व्यक्तियों के रूप में विकसित नहीं होते, इसलिए कोरियाई समाज में व्यक्ति जो लगभग 20 वर्ष का हो उसे वयस्क माना जाता है।
스스로가 어떤 그 하나의 인격체로 완성되지 못한 어떤 입장이기 때문에 한국 사회에서는 성년이라고 한다면 한 20세 정도를 성년의 기준으로 삼습니다.
यह मानते हुए कि एक व्यक्ति 20 वर्ष की आयु से उसके उद्देश्य को कर सकता है, तो भजन संहिता 90 अध्याय वचन 9 के अनुसार हमारी आयु के वर्ष कितने होते हैं?
그렇게 20세부터 사람다운 사람의 구실을 할 수 있는 나이라고 우리가 봤을 때 시편에 우리 90편 9절의 말씀 보면 우리 인생의 삶이 어느 정도라고 되어 있습니까? 평균 삶이 70이라고 되어 있습니다.
70। और यह लिखा है कि बल के कारण 80।
그리고 또 좀 더 강건하면 80이라고 되어 있는데 70을 한번 기준으로 놓고 20세에서 70까지 산다.
70 को मानक पकड़कर हम 20 से 70 की आयु तक 50 वर्ष जी सकते हैं।
50년 동안 산다고 이렇게 생각할지 모르겠는데 날수로 계산해 보니까 18,250일 정도 됩니다.
50 वर्ष लंबा समय लग सकता है, लेकिन उसे दिनों में बदले तो वो लगभग 18,250 दिन है।
50년 가면 대단한 것 같지만 날짜로 보니까 18,250일밖에 못 삽니다.
50 वर्ष बहुत अधिक लगते हैं, लेकिन दिनों के मामले में लोग सिर्फ लगभग 18,250 दिनों के लिए जी सकते हैं।
근데 30대 우리 복음을 받았다.
यदि हम अपनी 30 की आयु में सुसमाचार ग्रहण करें तो 70 वर्ष पहुंचने तक 40 वर्ष लगेंगे।
70이라는 어떤 기준까지는 40년이라는 시간이 걸리는데 그 날수도 보니까 14,600일 밖에는 안 됩니다.
जब हम दिनों को गिने तो वह सिर्फ 14,600 दिन है। क्या होगा यदि हम अपनी 40 की आयु में सुसमाचार ग्रहण करें?
근데 40대 하나님을 알게 되었고
अब भी इस मामले में भी भाग्यशाली है।
그나마 그래도 다행입니다.
70 वर्ष होने तक हमारे पास परमेश्वर से बातचीत करने, परमेश्वर से प्रार्थना करने और सुसमाचार प्रचार करने के लिए 10,950 दिन है।
70까지 날수를 계산해 보니까 약 한 1950일 정도밖에 하나님과의 어떤 그 대화를 하든가 기도를 하든가 전도를 하든가 할 수 있는 시간이 그거밖에 없습니다. 넘쳐나는 어떤 그런 풍성한 세월이 기다리는 게 아니더라고요.
यह ऐसा नहीं है कि हमारे पास काफी समय है।
근데 50대 만약 진리를 받았다.
तब क्या होगा यदि हम अपनी 50 की आयु में सत्य ग्रहण करें? उस मामले में हमारे पास सिर्फ 7,300 दिन होंगे।
그렇게 되면 7,300일밖에 하나님을 위해서 살든지 아니면 죄사함을 위해서 살든지 천국을 위해서 살든지 하나님을 알면서 살 수 있는 그 시간이 그런 정도밖에 어떤 천국 축복을 위해서 업적을 쌓아간다라고 한다면 기회의 시간은 그것밖에 없습니다.
चाहे हम परमेश्वर, पापों की क्षमा या स्वर्ग के राज्य के लिए जिए, लेकिन परमेश्वर को जानते हुए हमारे पास जीने के लिए इतने कम दिन ही है। यदि हम स्वर्ग में आशीषों को पाने के लिए कार्यों को पूरा करते तो अवसर का समय जो हमारे पास है उतना ही है, तब भी उसका एक तिहाई भाग सोते हुए चला जाएगा, है ना?
그나마도 3분의 1은 잠자다가 다 없어지는 시간 아닙니까?
सोने से समय खो जाता है और यदि हम एक या दो घंटे के लिए टीवी देखें तो टीवी देखने के लिए उसका महत्वपूर्ण भाग खो जाता है और समय काम पर बीत जाता है, लगभग दो तिहाई खो जाता है।
잠자다가 없어지는 시간, 뭐 한두 시간씩 TV 보면 TV 보는 어떤 시간도 그렇게 상당 부분 있습니다. 그리고 또 일하는 어떤 시간, 3분의 2 정도가 다 타락을 놔버립니다. 자기를 위해서 쓸 수 있는 시간은 너무나도 작습니다.
समय जो हम सुसमाचार के लिए उपयोग कर सकते हैं वह बहुत थोड़ा है। अब क्या होगा यदि हम अपनी 60 की आयु में सत्य ग्रहण करें?
만약에 그런데 60대 우리 진리를 받았다.
तब समय जो हमारे पास परमेश्वर के साथ अनुग्रह पूर्वक आत्मिक संवाद करने के लिए है वह सिर्फ 3650 दिन है।
그럼 3650일밖에 하나님과의 은혜로 영적인 어떤 교감을 할 수 있는 시간이 3650일밖에는 없습니다. 많은 시간이 우리를 기다리지 않아요.
हमारे पास बहुत समय नहीं है।
여러분, 우리 주위에는 아직도 삶의 그 끝에 하나님께서 예비해 놓으신 심판이라는 그 시간이 있다는 사실을 모르고 또 영원한 지옥이 있고 영원한 천국이 있다는 사실을 깨닫지 못하고 사는 사람들이 너무나도 많습니다.
भाइयों और बहनों, अब भी हमारे आसपास बहुत से लोग हैं जो नहीं जानते कि उनके जीवन के अंत में न्याय का समय होगा और जो महसूस नहीं करते कि अनंत नरक और अनंत स्वर्ग का अस्तित्व है।
예수님께서도 부자와 나사로의 그 비유를 통해서 부자가 갔던 그 영원한 지옥에서 제발 자기 형제들을 이 고통받는 곳에는 오지 않도록 천국에 간 그 나사로를 다시 부활을 시켜서 자기 고향 집에 가서 그 형제들에게 잘 얘기를 해주게 되면 그 형제들이 믿을 것입니다.
धनवान मनुष्य और लाजर के दृष्टांत में अनंत नरक में धनवान मनुष्य ने कहा, कृपया लाजर को फिर से जीवित करके जो स्वर्ग में है मेरे पिता के घर भेजो। यदि वह जाकर मेरे भाइयों को गवाही दे तो वे उसकी बातों पर विश्वास करेंगे। तब परमेश्वर ने क्या कहा? उनके पास पहले ही से भविष्यवक्ता है जिन्हें मैंने पहले भेजा था।
하나님께서 뭐라고 그랬습니까? 그들에게는 이미 내가 보내놓은 선지자들이 다 있다. 그러나 선지자의 말을 듣지 않으면
जब वे भविष्यवक्ताओं की नहीं सुनते तो यदि मरे हुओं में से कोई जी भी उठे तो भी उनकी नहीं मानेंगे।
나사로가 죽음 가운데서 살아났다 할지라도 그의 어떤 그 권유를 받아들이지 않을 것이다 말이에요.
सभी लोगों, इस पृथ्वी पर सब कुछ दो भावों से सही तरह से वर्णन किया जा सकता है, जैसे परमेश्वर ने हमें सभोपदेशक की पुस्तक में वचनों के द्वारा सिखाया, व्यर्थ और वायु को पकड़ने की तरह।
이 땅의 모든 일은 우리 하나님께서 일깨워 주신 전도서의 말씀과 같이 헛되다라고 표현하신 이 표현과 바람을 잡으려는 것과 같다라고 하는 이 두 표현이 가장 정확한 어떤 표현이 아닐까 싶습니다.
तब हमारे जीवन को व्यर्थ या वायु को पकड़ने की तरह बनने से बचाने के लिए हमें सभोपदेशक अध्याय 12 वचन 13 के वचनों को मन में रखने की जरूरत है।
그렇다면 우리 삶이 바람과 같은 삶이 아니고 헛되고 헛되다라는 삶이 아니 되기 위해서는 전도서 12장 13절의 말씀을 깊이 명심해야 되겠습니다.
वो क्या कहता है कि हमारे जीवन का सबसे मूल्यवान कर्तव्य क्या है?
어떻게 하는 것이 우리 삶의 가장 가치 있는 본분이라고요? 하나님을 경외하고 그 명령을 잘 지키고 그 가르침을 잘 순종하고 따라 준행하는 이 같은 삶이 이 짧디 짧은 순간과 찰나에 사는 이 삶 속에서 가장 행복한 삶을 우리가 누릴 수 있는 비결로 일깨워주고 있습니다.
बाइबल हमें सिखाती है कि चूंकि हम छोटा क्षण जीते हैं तो सबसे खुशी का जीवन परमेश्वर का भय मानना, परमेश्वर की आज्ञाओं को मानना और परमेश्वर की सभी शिक्षाओं में आज्ञाकारी रहने का जीवन जीना है।
이 땅에서의 삶이 우리 삶의 전부가 아닙니다.
इस पृथ्वी पर हमारा जीवन सब कुछ नहीं है। यह कहा गया है कि यह सिर्फ एक छाया है, जो कि इस पृथ्वी पर हर जीवन एक छाया है, तो हमारे स्वर्गीय घर में जीवन अनंत है।
그림자이기도 해요. 이 땅의 모든 생애가 모형이라고 했기 때문에 잠시 있다 살아가야 될 영원한 고향에서의 그 삶은 영원한 것입니다.
हमें अनंत जीवन के लिए जीना चाहिए।
이 영원한 삶을 위해서 우리 주위에 아직까지 그런 깨달음이 없어서 하나님께로 나오지 못하고 있는 많은 불행한 이웃, 또 아직까지 믿음 가운데 서지 못하고 있는 우리 가족들, 또 친구들, 이웃들,
अब भी बहुत से अभागे पड़ोसी है जो ऐसे एहसासों के ना होने से परमेश्वर के पास नहीं आए हैं। साथ ही हमारे पास हमारे परिवार के सदस्य, रिश्तेदार, पड़ोसी है जो अब तक सत्य में स्थिर खड़े नहीं हुए हैं। मैं आशा करता हूं कि आप अपने आसपास की सभी आत्माओं की अगुवाई परमेश्वर की बाहों में करेंगे, ताकि आप उद्धार पाकर स्वर्ग जा सके और उनके साथ अनंत जीवन और स्वर्गीय आशीषों का आनंद उठा सके।
그리고 또 우리 주위에 있는 모든 영혼들을 하나님 품으로 다 인도해서 함께 구원받고 함께 천국 가고 함께 영생과 복락을 누릴 줄 아는 지혜와 제가 꼭 되기를 그렇게 부탁드리면서 말씀 마치도록 하겠습니다.
मैं यह उपदेश समाप्त करना चाहूंगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
감사합니다.